हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आप लोगों का मेरे किचन में। तो आज मेरे किचन में बन रहे हैं गर्मा गर्म पालक मूंग दाल मंगोड़े। तो मंगोड़ा का नाम सुनते ही मुंह में पानी आ गया ना। अब ये healthy recipe कैसे बनानी है तो इसके लिए आपको मेरी ये वीडियो पूरी लास्ट तक देखनी पड़ेगी, तभी आप भी मेरी तरह ही गर्मा गर्म पालक मूंग दाल मंगोड़े बना सकते हैं। ये healthy के साथ साथ tasty भी है और ये बाहर से जितनी क्रिस्पी होती है ना तो अंदर से ही उतने soft भी होती है मंगोड़ी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल में आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलिए और साथ में ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए, ताकि मैं जो भी रेसिपी बनाऊं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक और एक कमेंट ज़रूर कर दीजिए मेरे वीडियो के नीचे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी मूंग दाल ली है। ये मैंने छिलके वाली मूंग दाल ली है। आप चाहें तो धुली मूंग से भी मंगोड़े बना सकते हैं, लेकिन इस मूंग दाल से बनाएंगे तो ज़्यादा tasty मुझे लगती है। बाकी ये ऑप्शनल है, आप किसी भी मूंग दाल से मंगोड़े बना सकते हैं। तो इसको मैं अच्छे से धो के तीन से चार घंटे के लिए इसको सोक करने के लिए रख देती हूँ। तो देखिए अभी तीन से चार घंटे हो चुके हैं और दाल अच्छे से सोक हो चुकी है। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट भी सोक कर सकते हैं, लेकिन तीन से चार घंटे में अच्छे से भीग जाती है दाल। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, इसमें मैं दो चम्मच अलग निकाल दूंगी। इसका कब यूज़ करना है वो मैं आप आगे आपको बताऊंगी। तो दो चम्मच दाल मैंने निकाल ली है। अब हमें इसे बिना पानी डाले हुए ही इसे ग्राइंड करना है और छिलकों के साथ ही ग्राइंड करना है। तो ये न्यू बिगनर के लिए भी है कि जिनको नहीं आते हैं मंगोड़े बनाने, तो इसको आप छिलकों के साथ ही ग्राइंड कर लीजिए। तो मैं इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने दाल को ग्राइंड कर लिया है। दाल को हमें दरदरा ही ग्राइंड करना है, बिल्कुल महीन नहीं करेंगे ग्राइंड। तो ये हो गया है। इसे मैं एक मिक्सिंग बाउल में निकाल देती हूँ। तो ये मिक्सिंग बाउल में मैंने सारी दाल निकाल ली है और अब इसे हमें वेज ही बनाना है। तो वेज आप अपने हिसाब से कुछ भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ढेर सारी पालक डाल रही हूँ क्योंकि मैं आज मूंग दाल मंगोड़े बना रही हूँ। ये tasty के साथ साथ healthy भी बन जाती है। अगर बच्चे पालक नहीं खाते हैं तो आप मंगोड़े के साथ आप बच्चों को पालक खिला सकते हैं। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। पालक डालने से ना मंगोड़े अंदर तक soft हो जाते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे गाजर ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, बीन्स डाल सकते हैं, आप जो फ्लेवर चाहिए आपको यहाँ पे डाल सकते हैं। तो अब मैंने यहाँ पे ढेर सारी हरी मिर्ची ली है और एक इंच अदरक ग्रेट कर लिया है और एक मैंने प्याज नॉर्मल तरीके से ही काटा है। तो ये सारी चीज़ें हम मिक्स कर लेंगे। तो जब हम लोग मंगोड़े खाते हैं ना, बीच-बीच में हरी मिर्च आती है तो बहुत tasty लगती है। और तो मैंने प्याज भी डाल दिया। आप चाहे तो हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मंगोड़े में ना थोड़ी सी तीखी मंगोड़े हो तो बहुत tasty लगते हैं। तो बस इन्हें हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
बहुत आसान है और बहुत जल्दी बन जाता है। सर्दियों में आप इसको बना सकते हैं, बरसात में बनाइए, बाहर बारिश हो और आप गरम गरम मंगोड़े अदरक वाली चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो ये मैंने मिक्स कर दिया। अब मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच सौंफ ली है, वो मैंने इस पर डाल दी। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच धनिया के जो बीज होते हैं ना साबुत, वो मैंने यहाँ पे बीज डाल दिए। आप चाहे तो यहाँ पे क्रश करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने साबुत डाले हैं। और यहाँ पे आधी छोटी चम्मच मैंने Amchur Powder लिया है, तो वो डाल देंगे। अगर आपके पास Amchur Powder नहीं है तो आप यहाँ पे आधा नींबू भी डाल सकते हैं। अब मैंने आधी छोटी चम्मच हींग डाली है, तो मंगोड़े में हींग बहुत ज़्यादा डाली जाती है। और अब यहाँ पे मैंने जो ये दाल रखी थी, जो पहले मैंने ग्राइंड करने से पहले निकाल ली थी, तो अब इस स्टेज में हमें ये दाल यहाँ पे मिक्स कर देनी है। तो ये सारा मैं डाल देती हूँ इस पर। तो अब सारे इंग्रेडिएंट को हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दाल पालक जो भी मैंने डाला है, आप चाहे तो यहाँ पे आलू भी डाल सकते हैं। एक आलू को आप ग्रेट करके डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे आलू नहीं डाल रही हूँ। मैं सिंपल पालक मूंग दाल मंगोड़े बना रही हूँ। तो इन्हें हम अभी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अब सबसे लास्ट में हम यहाँ पे नमक डालेंगे। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग लेना है और नमक सबसे लास्ट में ही यहाँ पे हम डालेंगे, नहीं तो क्या होता है मिक्सचर गीला हो जाता है। अगर हम लोग नमक पहले डाल देते तो ये करची का मैं बैटर निकाल देती हूँ और इसे अब मैं हाथों से अच्छे से मिक्स करूँगी, क्योंकि हाथों से ही जो ये मिक्सचर है ना वो अच्छे से मिक्स हो पाएगा। तो ये जो मंगोड़े हैं इतने टेस्टी लगते हैं, अंदर से तो ये soft होते हैं और बाहर से ये बहुत कुरकुरे और क्रिस्पी होते हैं। बहुत टेस्टी लगते हैं जब बाहर बारिश हो रही हो और या ठंडी हो, विंटर में भी हम इसे इंजॉय कर सकते हैं और बरसात में भी। तो यहाँ पे ये मिक्सचर तैयार हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, छोटी-छोटी सी नींबू का जो आकार होता है ना, वैसे उतनी ही बराबर के हम मंगोड़े लेंगे। ज़्यादा बड़े साइज़ में नहीं बनाने हैं और इसका कोई डिज़ाइन भी नहीं है। जैसे आते हैं बस आप बैटर उठाइए और तेल में डाल दीजिए। तेल ज़्यादा धुआंधार गर्म नहीं होना चाहिए और ठंडा भी नहीं होना चाहिए। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हमें यहाँ पे ये मंगोड़ों को तलना है। जितना एक बार में कढ़ाई में आते हैं उतने मंगोड़े हम यहाँ पे डालेंगे और इन्हें अच्छे से घुमा घुमा के हमें इसे तलना है। थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लग जाता है मंगोड़ों को तलने में, आठ नौ मिनट लग जाएगा, क्योंकि लो टू मीडियम फ्लेम पे तल रहे हैं ना, इसीलिए। अगर हाई फ्लेम पे तलेंगे तो क्या होगा, ये बाहर से तो कुरकुरे हो जाएंगे लेकिन अंदर से ये कच्चे रहेंगे। और हमने इसमें पालक डाली है तो अच्छे से पालक अंदर तक पकेगी। आप लोग चाहें तो इसको वापस से डीप फ्राई कर सकते हैं, इसको एक बार निकाल के वापस एक बार और फ्राई कर सकते हैं गरम तेल में। तो वो भी एक तरीका है मंगोड़े तलने का। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। मुझे आठ नौ मिनट लग गए इनको तलते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो मैं इसको निकाल देती हूँ ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए।
तो बहुत कुरकुरे और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। जो मैंने इसमें सौंफ और धनिया के जो दाने डाले थे ना, उसकी वजह से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और बहुत ही कुरकुरे भी है। इसकी बहुत अच्छी आवाज़ आ रही है यहाँ पे, मैं भी आपको सुनाऊंगी। तो बस इसे हम लोग निकाल लेते हैं टिश्यू पेपर पे। तो बस वापस से मैं इसमें एक बैच और तल लेती हूँ। ऐसे ही सारे मंगोड़ों को तल लेंगे सेम प्रोसेस करते हुए। मैंने एक कटोरी मूंग दाल से कितने सारे ये मंगोड़े बनाए हैं। तो ये tasty के साथ साथ healthy recipe भी है। आप लोग भी इसे बरसात में बनाइए, विंटर में बनाइए, जब आपका मन करता है वैसे आप इस मूंग दाल मंगोड़े को बनाइए। मैं आपको दिखाती हूँ ये मूंग दाल कितने क्रिस्पी बने हैं पकौड़े इसके। ये देखिए, आपको मैं आवाज़ सुना रही हूँ तो कितनी अच्छी आवाज़, इसकी क्रिस्पी आवाज़ आ रही है ना। तो ये जितना बाहर से क्रिस्पी है उतने ही अंदर से soft भी है। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर तक पके हुए हैं, पालक के साथ healthy भी है और मूंग भी healthy है, tasty भी है। तो मैं इसे, ये आम की, कच्चे आम की मैंने मीठी चटनी बनाई थी, तो ये मेरी अभी तक है। देखिए इसका भी मैंने रेसिपी शेयर करी हुई है। और ये धनिया पुदीने की चटनी है, इसका भी मैंने रेसिपी शेयर की है। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन में डाल दूंगी, आप वहां से इन चटनियों को बना सकते हैं। तो मैं इसको खा के आपको दिखाती हूँ कि ये कितने क्रिस्पी बने हैं। हम्म, तो ये बाहर से क्रिस्पी है और अंदर से बहुत soft है, तो बहुत मजा आ रहा है। तो मैं गर्मा गर्म ये पकौड़े खाती हूँ और आप लोग ये रेसिपी कब बना रहे हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। तो आपने ये वीडियो लास्ट तक देखी उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज एक लाइक का बटन जरूर क्लिक कर दीजिए। बाय।